तो अगर आप टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किए हैं तो प्लीज़ टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लें, लिंक है डिस्क्रिप्शन पर।
हिस्सा है तू अब तो मेरे दिल के जज्बातों का, तू लफ्ज है।
सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सब? I hope बढ़िया होंगे। तो आज के इस Video में मैं आपको दिखाऊंगा जो आप अभी प्रीव्यू में स्टेटस देखें, ऐसा स्टेटस अपने फ़ोन से आप खुद का इमेज का कैसे करके बनाएं। तो इस Video में आपको मैं पूरा सिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप, तो आपको Video को पूरा लास्ट तक देखना है। और हमारा Gaming Channel आ चुका है जिसका नेम है, आप देख सकते हैं एटॉम गेमर्स। सब्सक्राइब कर लें, लिंक है डिस्क्रिप्शन पर। आप अगर चाहते हैं तो करें, क्योंकि आप एक बार चैनल को विजिट करके देखें, अगर आपको पसंद आए, मैं डेफिनेटली कह रहा हूँ आपको जो जी टी फाइव की स्टोरीज़ है काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो आप चैनल को पहले Video देखें, then आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि मुझे पता है आप लोग सब्सक्राइब करोगे, क्योंकि आपको मतलब Video धांसू है। तो गाइज़ आपको टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर ज्वाइन फॉलो कर लेना है। और गाइज़ आप सभी से फेसबुक मतलब रिक्वेस्ट है, Facebook Page को लाइक करें, क्योंकि गाइज़ हम लोग Facebook Page भी ओपन किए हैं और यहाँ पर आपको जो आप प्रीव्यू में स्टेटस सब देखते हैं वो स्टेटस वहाँ पर अपलोड होगा। तो आप इजीली डाउनलोड करके आप अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगा सकते हैं। अगर आप जो प्रीव्यू में स्टेटस सब देखते हैं, अगर चाहते हैं आप भी लगाना वो स्टेटस, तो आप लगा सकते हैं। तो गाइज़ चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले गाइज़ आपको कैसे डाउनलोड करनी ये भी कह देता हूँ मैं, क्योंकि गाइज़ आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन पे ऑल Materials LINK देखने को मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। Then आप मेरा ब्लॉगर पे आ जाओगे, सबसे नीचे चले जाना है। सबसे नीचे जाने के बाद आपको रेड कलर का डाउनलोड बटन आएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। Then आप डाउनलोड पेज पर आ जाओगे, फिर सबसे नीचे चले जाओ, फिर से रेड कलर का डाउनलोड बटन आएगा, मतलब दो बार आपका रेड कलर का डाउनलोड बटन आएगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। Then आपका लिंक आपके सामने रहेगा। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें गाइज, हम लोग को यहाँ पर सिल्वर प्ले बटन आ जाएगा, मतलब समझ रहे हो ना, Technical Sohail नेम का आप लोग का प्यार और आपका सपोर्ट, और क्या बोलूँ, और thank you so much. तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको काइनमास्टर ऐप को ओपन करना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन पे KM Link है, उस Video का डिस्क्रिप्शन से आप इस काइनमास्टर ऐप को डाउनलोड कर लें। अब गाइस आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करके वन इस टू वन रेशियो को चूज़ करना है और इस बैकग्राउंड पे क्लिक करके एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड इंपोर्ट करना है। Then इसका ड्यूरेशन को आप बढ़ा दें जितना दूर आप स्टेटस बनाना चाहते हैं। अब लेयर पे क्लिक करके आप मीडिया का ऑप्शन पर चले जाएं और यहाँ पर गाइस आपको एक इमेज को इंपोर्ट करना है जो कि ये वाला है, और then इसका भी ड्यूरेशन को लास्ट तक कर दें और इस जगह पे क्लिक करके स्प्लिट स्क्रीन पर then इसे आप फिट करें। उसके बाद आपको क्या करना है, टू फिंगर से इमेज को बड़ा करना है और थोड़ा सा स्लाइड कर लेना है इस तरह। हाँ, थोड़ा आप ऐसा करके स्लाइड कर लें।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पर लेयर पे मतलब सॉरी सेटिंग पे क्लिक करना है, एडिटिंग पर और फिल स्क्रीन पर। अब आपको डायरेक्टली मीडिया का ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप जिस इमेज पे स्टेटस बना रहे हैं आप सिंपली उस इमेज को यहाँ पर इंपोर्ट कर लें। तो यहाँ पर एक इमेज को मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। देन आप देख सकते हैं इमेज को ईजिली आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप इजीली एडजस्ट करने के बाद आप आ, क्या करें, इस इमेज का वीनिएट को ऑन करें। देन इस जगह पे क्लिक करके कैप्चर एंड सेव का ऑप्शन पर क्लिक करें। कैप्चर एंड सेव का ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद उस फोटो को डिलीट करके डिलीट कर दें। देन लेयर पे क्लिक करके मीडिया का ऑप्शन पर चले जाएँ और जो आप कैप्चर किए उस फोटो को यहाँ पर इंपोर्ट करें। तो मैं उस फोटो को यहाँ पर सिंपली इंपोर्ट कर लेता हूँ। देन उसका ड्यूरेशन को आप लास्ट तक कर लें। देन उसे छोटा करने के बाद आप उसे थोड़ा सा रोटेट करें। अब गाइस आप उसे थोड़ा ऊपर की तरफ एडजस्ट करके आप इसे बड़ा कर लें। देन आप क्या करें, यहाँ पर इस थ्री डॉट पे क्लिक करें और इसे सेंड टू बैकवर्ड कर दें। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका फ़ोटो वो पीछे की तरफ चला गया। अब लेयर पे क्लिक करके आप मीडिया का ऑप्शन पर क्लिक करें और आपको यहाँ पर एक Green Screen मतलब सॉरी एक Video है, उस Video को यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं उस Video को आपको दिखा देता हूँ किस टाइप का है। कुछ इस तरह आपका Video रहेगा। तो आप इस Video को इंपोर्ट करें। देन ऐसा करके आप रोटेट कर लें कुछ इस तरह और इसे आप थोड़ा सा फुल कर लें और इसके अंदर सही से एडजस्ट करें। देन इस थ्री डॉट पे क्लिक करके आप सॉरी इस थ्री डॉट पे क्लिक करके ब्रिंग टू फ्रंट ऐसे ही रहने दें। देन इसका ब्लेंडिंग का ऑप्शन पर चले जाएं, स्क्रीन पर क्लिक करें। अब आपको क्या करना है, इस थ्री डॉट पे क्लिक करके सैंड बैकवर्ड करना है, है ना, सैंड बैकवर्ड। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो Video है वो पीछे की तरफ चला गया है, देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। अब यहाँ पर आपको बहुत सारा और भी काम है, बहुत सारा लेयर्स है जो कि आपको और लेयर्स इंपोर्ट करना है। तो अब यहाँ पर लेयर पे क्लिक करना है, आपको मीडिया का ऑप्शन पर चले जाना है और यहाँ पर आपको एक और एक Video को इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पर आपको मैं उससे फाइंड करके दिखाता हूँ। तो ये वाला Video को आपको पहले उसके बाद इंपोर्ट करना है। देन इसका आप क्या करें, ब्लेंडिंग का ऑप्शन पर चले जाएं और इसे स्क्रीन पर क्लिक कर दें। देन आप इसका क्रॉपिंग का ऑप्शन पर चले जाएं और ऊपर का जो पार्ट है इसे आप इसे इजीली क्रॉप कर लें। क्रॉप करने के बाद इसे आप छोटा करें, उसके बाद इसे थोड़ा रोटेट कर लें कुछ इस तरह और इसे रोटेट करने के बाद इस तरह इस जगह पर आप सेट करें। तो गाइज सेट करने के बाद आप लेयर पे क्लिक करें, मीडिया का ऑप्शन पर फिर से चले जाएं और यहाँ पर गाइज आपको एक लिरिकल Video को इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पर आपको वो Video को मैं दिखा देता हूँ कौन सा है। आई होप ये वाला होगा, नहीं है ये। तो आपको वो Video का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, देख सकते हैं कुछ ये वाला। अगर आप यूट्यूब पर जाते हैं, सर्च करते हैं कुछ लिरिकल वीडियोस, तो आपको इस टाइप का वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। तो आप इस Video को इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पर ब्लेंडिंग का ऑप्शन पर चले जाएँ और स्क्रीन पर क्लिक कर लें। देन आप क्या करें, इसे छोटा करें, देन ऐसे करके आप रोटेट कर लें और इससे आप इस तरह सॉरी आप इसे ऐसे करके रोटेट कर लें और कुछ इस तरह इस जगह पर सेट करें और ऐसे करके स्लाइड करके आप देख लें अपना टेक्स्ट, क्या आपका टेक्स्ट बाहर जा रहा है या नहीं। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका टेक्स्ट ईजिली सही से शो हो रहा है। थोड़ा इधर आप कर लें।
अब यहाँ पर आपको क्या करना है, लेयर पे क्लिक करना है। उसके बाद आप मीडिया का ऑप्शन पर चले जाएं और यहाँ पर आपको एक चिंगारी टाइप का Video है तो आपको उस Video को यहाँ पर इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पर आपको कुछ ये वाला Video को इंपोर्ट करना है। Then इसका ऑडियो का ऑप्शन पर जाना है, म्यूट करना है क्योंकि आपको इसका अंदर ऑडियो देखने को मिलता है। Then इस जगह पे क्लिक करके स्प्लिट स्क्रीन पर क्लिक करने के बाद फिट करें। अब आपको इस Video का वीनिएट को सॉरी इस Video का ब्लेंडिंग का ऑप्शन पर चले जाएं, स्क्रीन पर क्लिक करें। अब यहाँ पर लेयर पे क्लिक करें, फिर से आपको मीडिया का ऑप्शन पर चले जाना है और यहाँ पर आपको एक पार्टिकल को इंपोर्ट करना है, जो कि आप सभी को मालूम है ये पार्टिकल कौन सा है। ये पार्टिकल इंपोर्ट करने के बाद इस जगह पे क्लिक करके फिट करें। Then इसका ऑडियो का ऑप्शन पर जाना है, म्यूट करना है क्योंकि इसके अंदर भी आपको ऑडियो देखने को मिलता है और नीचे का पार्ट को आप थोड़ा सा ऐसा करके शो करा लें। Then आप ब्लेंडिंग ऑप्शन पर चले जाएं, स्क्रीन पर फिर से क्लिक करें। अब फिर से लेयर पे क्लिक करके आपको मीडिया का ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर आपको और एक पार्टिकल को इंपोर्ट करना है जो कि कुछ इस टाइप का है। यहाँ पर भी आपको सॉन्ग देखने को मिलता है तो आपको इसका भी ऑडियो पे जाना है, म्यूट करना है, then इसे भी फिट करना है। अब इसका भी ब्लेंडिंग का ऑप्शन पर चले जाएं, स्क्रीन पर क्लिक कर दें। अब यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे लेयर्स मतलब लग चुका है। अब आपको कुछ बॉर्डर्स इंपोर्ट करना है तो लेयर पे क्लिक करके मीडिया का ऑप्शन पर चले जाना है और आपको एक वाइट कलर का साइड बॉर्डर इंपोर्ट करना है। Then इसका ड्यूरेशन को लास्ट तक कर दें और इस जगह पे क्लिक करके स्प्लिट स्क्रीन पर क्लिक करने के बाद इसे भी फिट करें। देख सकते हैं आपका साइड पे एक बॉर्डर लग चुका है। अब लेयर पे फिर से क्लिक करें, मीडिया का ऑप्शन पर चले जाएं और आपको अगर इस तरह लोगो बनाना है अपने नेम का तो आपको एक Video डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा। उस Video देखने के बाद आप अपने मुताबिक लोगो बना सकते हैं और अपना स्टेटस पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस लोगो का लोगो को इंपोर्ट कर लेता हूँ। आप भी उस Video को देखकर बनाएं और अपना लोगो इस टाइम पर इंपोर्ट करें। Then इसका ड्यूरेशन को लास्ट तक करें। Then इसे आप छोटा करके नीचे की तरफ कुछ इस तरह कर लीजिए। उसके बाद आपको लेयर पे फिर से क्लिक करना है, मीडिया का ऑप्शन पर चले जाना है और यहाँ पर गाइस आपको मतलब ये सब दो इमेज मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, तो आप ये वाला भी इंपोर्ट कर सकते हैं और आप ये वाला भी। तो यहाँ पर आप जिस मतलब जिस पे आप Video बना रहे हैं आप वो फोटो को इंपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आप ये वाला फ़ोटो भी इंपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप इस इमेज पे मतलब बना रहे बना रहे हैं स्टेटस तो आप ये वाला इंपोर्ट करें। अगर आप इस वाला जो देख रहे हैं ये आप इस इनका इमेज पे Video बना रहे हैं तो आप ये वाला भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो आप उसके बाद क्या करें, इसका ड्यूरेशन को फिर से लास्ट तक करें क्योंकि ये सब फोटो लेयर है। अब आपको ब्लेंडिंग का ऑप्शन पर चले जाना है और इसका भी स्क्रीन को ऑन करना है। अब आप इसे क्या करें, ये टेक्स्ट को पहले छोटा करें, थोड़ा छोटा करने के बाद रोटेट करें कुछ इस तरह और इस जगह पे आप सेट कर लें, है ना। कुछ आप इस जगह पे सेट कर सकते हैं, कुछ इस जगह पे। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कहाँ पर सेट करना चाहते हैं, कैसा सेट करना चाहते हैं। तो मैं कुछ इस तरह इसे यहाँ पर सेट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे लेयर्स यहाँ पर लग चुका है और जो आप जो आपका स्टेटस है वो भी बन चुका है। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा प्ले करके दिखा देता हूँ क्योंकि आपका यहाँ पर स्टेटस बन के तैयार हो चुका है।
हिस्सा है तू अब तो मेरे दिल के जज्बातों का।
तू लफ्ज है ठहरा हुआ।
तो ऐसे करके गाइस आप बना सकते हो ये वाला Video. I hope आपको ये Video देख के पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें। एटॉम गेमर चैनल को आप एक बार विजिट करके देखें, लिंक है डिस्क्रिप्शन पर। टेलीग्राम इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें, Facebook Page को लाइक करें, Twitter को भी फॉलो कर लें। मिलते हैं गाइस नए Video के साथ, तब तक के लिए अलविदा।